दोस्तों ये खड़ी है आपके सामने brand new Royal Enfield Classic 350 220 2024 वाला मॉडल, जो कि आपको न्यू रेड कलर ऑप्शन आज के इस वीडियो में मैं आपको दिखाने वाला हूँ। दोस्तों अगर आप इस classic 350 के बारे में जानना चाहते हैं दोस्तों, इस वीडियो को आप पूरा ज़रूर देखिएगा। डिटेल में आपको सारी चीज़ें बताऊंगा और कोशिश करूंगा कि आपको दोस्तों इस बाइक की मैं इतनी नॉलेज दूं ताकि आपको और कोई वीडियो देखने की ज़रूरत ना पड़े। तो दोस्तों ये है इसका न्यू रेड कलर ऑप्शन, जो कि दोस्तों मैंने अभी दो तीन दिन पहले आपको वो ब्लैक कलर भी दिखाया था और एक आपको एक ब्लू कलर भी दिखाया था। अब मैं आपको इसका डिटेल रिव्यू देने वाला हूँ, क्या प्राइस आती है, क्या स्पेसिफिकेशन है, कंपनी ने क्या चेंजेस लाया है, सारी चीज़ें आपको मैं डिटेल में बताऊंगा। तो चलिए फिर आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। अगर चैनल पे पहली बार आए तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लेना, बेल के आइकन को ऑन कर लीजिएगा ताकि ऐसी ही इंटरेस्टिंग वीडियो के नोटिफिकेशन भी आप तक पहुंचते रह सके एंड आप मेरे वीडियो से अपडेट रह सकें। सो चलिए फिर आज की इस वीडियो को शुरू कर लेते हैं। सबसे पहले दोस्तों बात कर लेते हैं इस बाइक के प्राइस के बारे में, आपको ये क्या प्राइस देखने को मिल जाती है। अब जाहिर सी बात है, अगर हम कोई भी चीज़ खरीदने वाले हैं, लेने वाले हैं, तो सबसे पहले हम अपने बजट के बारे में सोचते हैं कि भाई हमारे पास बजट कितना है, उस चीज़ पे हम जो है डिसाइड करते हैं। दोस्तों ये वाला जो वेरिएंट है ये आपका बेस मॉडल है। जी हाँ, ये कलर ऑप्शन आपको बेस मॉडल में देखने को मिलेगा, जो कि आपको ex showroom price around two lakh rupees के आसपास की हमें देखने को मिल जाती है। फिलहाल दोस्तों मैं On Road Price मेंशन नहीं कर रहा हूँ क्योंकि हर एक स्टेट एंड सिटी में On Road Price में थोड़ा सा डिफरेंस होता है, क्योंकि हर एक स्टेट के आरटीओ एंड इंश्योरेंस चार्जेस में फ़र्क होता है। अगर आपको ये पता हो कि आपके स्टेट एंड सिटी में इसका क्या प्राइस है तो प्लीज़ नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। चलिए रिव्यू में आते हैं। सबसे पहले आप देखेंगे कंपनी ने दोस्तों यहाँ पे रॉयल एनफील्ड की एक नई बैचिंग दे दी है। यहाँ पे आपको classic 350 की बैचिंग मिलती है। दोस्तों इस वाली मॉडल में आपको एलईडी लाइट मिलता है, बट इसमें आपको टर्न सिंगल लैप एलईडी नहीं मिलेगा, ये बेस मॉडल है। अगर आप इस मॉडल के साथ में जाते हैं स्टील्थ ब्लैक, तो यहाँ पे देख पा रहे हैं टर्न सिंगल लैप भी एलईडी और यहाँ पे आपको नेविगेशन भी मिलता है, जो कि उसमें आपको नहीं मिलेगा। लेकिन अगर आप चाहें इस कलर ऑप्शन को भी आप अपग्रेड करके यहाँ पे नेविगेशन लगवा सकते हैं। रिव्यू में आते हैं। सबसे पहले दोस्तों आप जैसी की ऑन करेंगे आप देखेंगे कि पहले लास्ट टाइम तक पार्किंग जो लाइट हुआ करती थी इसमें वो आपको बल्ब मिलते थे, बट अब कंपनी ने फाइनली दोस्तों यहाँ पे एलईडी ऑफर कर दिया है। जो पार्किंग लाइट है, पायलट लैम्प है, वो भी आपको एलईडी मिल जाती है। यहाँ मेन जो लाइट है दोस्तों वो आपको फाइनली अब आपको फुली एलईडी लाइट मिल जाता है, एक लो बीम और एक हाई बीम है। ये सेम लाइट है जो कि भाई हिमालयन, गरिल्ला या फिर आ, आ, इंटरसेप्टर उनमें जो मिलती थी वो सेम लाइट कंपनी यहाँ पे दे दी है। फुली एलईडी लाइट आपको यहाँ पे मिल जाता है। जो टर्न सिंगल लैम्प है वो आपको फिलहाल इसमें बल्ब देखने को मिल जाएंगे।
दोस्तों फ्रंट में इसमें जो सस्पेंशन आते हैं वो आपको टेलीस्कोपिक सस्पेंशन देखने को मिलेंगे। 37 mm के टेलीस्कोपिक सस्पेंशन है, बट भाई इनफील्ड है तो सस्पेंशन की क्वालिटी आपको यहाँ पे जो है बहुत सुपर्ब मिल जाती है। जो टायर साइज है वो आपको 190 190 का टायर साइज फ्रंट में देखने को मिलता है, जो कि 19 इंच व्हील के साथ में आएगा। बात करें ब्रेकिंग के बारे में दोस्तों, ब्रेकिंग में स्पेशल फीचर में इसमें आपको dual channel antilock braking system हमें देखने को मिलता है, जो एबीएस है, जो कि डुअल चैनल एबीएस मिलता है। अगर बात करें प्लेट साइज के बारे में तो फ्रंट में दोस्तों इसमें आपको 300 mm, 300 mm की डिस्क प्लेट मिलती है, प्लस यहाँ पे आपको बाई ब्रेक के कैलिपर मिलते हैं, जो कि डुअल पिस्टन कैलिपर है। अब चलते हैं दोस्तों इसके इंजन स्पेसिफिकेशन की तरफ, इंजन के बारे में बात कर लेते हैं। दोस्तों आपको बता दूं इंजन टाइप में इसमें आपको नया वाला 349 सीसी का air and oil cool four stroke single cylinder engine आपको इसमें देखने को मिल जाता है। बात करें पावर एंड टॉर्क के बारे में दोस्तों, ये मैक्सिमम पावर में 20.2 का पीएस पावर जनरेट करती है एंड लगभग दोस्तों इसमें आपको 27 के आसपास का जो न्यूटन मीटर टॉर्क है वो आपको इस बाइक में देखने को मिल जाता है। यानी दोस्तों इस बाइक में आपको जो पावर एंड जो टॉर्क है भाई वो भी आपको काफ़ी अच्छा मिलता है, इसकी परफॉर्मेंस भी आपको बहुत अच्छी मिल जाती है। कूलिंग सिस्टम में air and oil cooling engine इसमें मिलता है। फ्यूल सिस्टम में आपको इसमें ई एफ I मिल जाता है, प्लस आपको बता दूं इसकी बोर साइज 72 mm है, स्ट्रोक साइज 85.8 mm के आसपास की मिलती है। दोस्तों ये पांच गियर के साथ में आती है, प्लस इसमें आपको नॉर्मल वेट मल्टीप्लेट जो क्लच है दोस्तों आपको इस बाइक में देखने को मिल जाता है। यानी कि जो क्लच है दोस्तों वो भी आपको अच्छा मिल रहा है, लेकिन भाई आ, बहुत सारे लोग बोलते हैं इसमें स्लीपर कलर होना, क्लच होना चाहिए, बट इस कंपनी इस बाइक के हिसाब से भाई नो डाउट इसका जो अपना क्लच जो नॉर्मल क्लच है वो भी आपको यहाँ पे बहुत अच्छा काम करता है। तो ये तो दोस्तों इस बाइक का डिटेल इंजन स्पेसिफिकेशन, और हाँ इसमें आपको ई ट्वेंटी की जो बैचिंग है वो भी आपको यहाँ पे मिल जाती है। आप देख पा रहे हैं यहाँ पे आपको ई ट्वेंटी की बैचिंग मिलेगी। चलिए बात कर लें इस बाइक के माइलेज एंड परफॉर्मेंस के बारे में। दोस्तों आपको बता दूं ये बाइक मिनिमम आपको लगभग थर्टी फाइव टू फोर्टी के आसपास का माइलेज जो ऑफर कर देती है। जीरो टू हंड्रेड में इसको लगभग पंद्रह सेकंड लगते हैं। इसकी जो टॉप स्पीड है वो आपको लगभग 120 किलोमीटर पर आवर के आसपास की टॉप स्पीड आपको इस बाइक में मिल जाती है, यानी कि टॉप एंड परफॉर्मेंस भी आपको बहुत अच्छी मिलेगी। चलिए अब आते हैं दोस्तों इस बाइक के रियर प्रोफाइल की तरफ। मैं इसकी की ऑन करता हूँ। सबसे पहले आपको टेल लाइट दिखाऊंगा, जो कि आपको यहाँ पे फुली एलईडी, अब आपको टेल लाइट भी यहाँ पे एलईडी मिल जाती है। कंपनी ने काफ़ी अच्छी एलईडी टेल लाइट दी है। यहाँ पे आपको रॉयल एनफील्ड की बैचिंग मिलती है, यहाँ पे आपको ग्रेवल्स की क्वालिटी भी बहुत सुपर्ब मिलेगा। सीट पे दोस्तों इसमें स्प्लिट सीट है, वन एंड टू दो पार्ट में सीट है। सीट की जो फोम क्वालिटी है वो भी आपको यहाँ पे बहुत अच्छी मिलेगी। एंड वही इसमें जो टायर साइज आता है दोस्तों रियर में वो भी आपको मैं दिखा देता हूँ। ये can see यहाँ पे आपको वन ट्वेंटी एटी का टायर साइज आता है, जो कि 18 इंच व्हील के साथ में आपको मिलेगा। बात करें इसके सस्पेंशन के बारे में तो रियर में दोस्तों इसमें आपको जो सस्पेंशन मिलता है वो आप ट्विन शॉक एब्जॉर्बर आपको यहाँ पे मिलेंगे, काफ़ी अच्छे सस्पेंशन है। दोस्तों रियर का जो डिस्क प्लेट है भाई वो बहुत बड़ा आता है इसमें, जो कि आपको टू सेवेंटी, दो सौ सत्तर एम एम की डिस्क प्लेट कंपनी ने इसमें रियर में दिया, बहुत बड़ी प्लेट है यार। यहाँ पे देख पा रहे हैं फुटरेस्ट क्वालिटी, ये देखिए क्वालिटी बहुत अच्छी होती है भाई इनफील्ड की। ये रियर आपको फ्रंट में मिलेगा।
दोस्तों सीट में इसमें इसको स्प्लिट सीट मिलेगा, वन एंड टू दो पार्ट में सीट है। सीट की जो फोम क्वालिटी वो भी आपको बहुत अच्छी मिलती है और आप देख पा रहे हैं कंपनी ने काफ़ी अच्छी फोम दी हुई है। इसमें आपको जो लेडीज़ फुटरेस्ट है दोस्तों वो भी आपको मिलेगा। ये बाइक का टैंक डिजाइन है जो कि काफ़ी सुपर है, यहाँ पर देख पा रहे हैं रॉयल एनफील्ड की नई बैचिंग भी मिलती है। बात करें स्पीडोमीटर के बारे में दोस्तों, स्पीडोमीटर में इसमें आपको एनालॉग भी डिजिटल मीटर आपको इसमें देखने को मिल जाता है, जिसमें आपको काफ़ी सारे जो फीचर है वो आपको देखने को मिलेंगे। जैसे सबसे पहले देख पा रहे हैं स्पीडोमीटर यहाँ पे आपको एनालॉग मिल रहा है, यहाँ पे आपको फ्यूल इंडिकेटर मिल रहा है जो कि आपको डिजिटल मिलता है। यहाँ पे ट्रिप है, यहाँ पे गियर इंडिकेटर भी फाइनली कंपनी ने ऐड कर दिया है। उसके बाद दोस्तों इसमें आपको trip point, trip B, clock, odometer, ये सारे फीचर आपको मिलेंगे। Low battery indicator, engine malfunction light, ये भी आपको चीज़ यहाँ पे मिलती है। दोस्तों यहाँ से आप स्पीडोमीटर को कंट्रोल कर सकते हैं, ठीक। ये पास स्विच है, ये टर्न सिंगल ऐप है, ये हॉर्न है। यहाँ पे आपको एक इंजन किल स्विच प्लस एक हज़ार का स्विच आपको बाइक में मिलेगा और ये भी सेल्फ का ही काम करता है। बात कर ले इसके डायमेंशन एंड कैपेसिटी के बारे में। दोस्तों इस बाइक की जो ओवरऑल लेंथ है वो अपने को देखने को मिलती है लगभग, आ, इसकी ओवरऑल लेंथ है 2145 mm का, ओवरऑल विड्थ है 785 mm का, ओवरऑल हाइट है 1090 mm का, ग्राउंड क्लियरेंस है 170 mm का, सीट हाइट है इसकी 805 mm, मतलब आपकी हाइट अराउंड 5.4 या सुपर है तो आप राइड कर सकते हैं। कर्व वेट है 195 केजी का, फ्यूल टैंक कैपेसिटी आपको 13 लीटर के आसपास की देखने को मिल जाती है। तो ये तो दोस्तों brand new Classic 350 new red colour का detail specification review. I hope दोस्तों आपको ये कलर ऑप्शन अच्छा लगा होगा, कंपनी ने काफ़ी अच्छा कलर ऑप्शन दिया है और काफ़ी प्यारी ये लग भी रही है। बाकी आप कमेंट करके ज़रूर बताना दोस्तों आपको रेड कलर ज़्यादा अच्छा लगा या फिर ब्लू कलर आपको ज़्यादा अच्छा लगा। तो चलिए फिर उम्मीद करता हूँ आपको ये छोटी सी इंटरेस्टिंग वीडियो दोस्तों अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी तो एक लाइक करना, चैनल पे पहली बार आया तो सब्सक्राइब कर लेना ताकि ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियो के नोटिफिकेशन भी आप तक पहुंचते रह सके एंड आप मेरे वीडियो से अपडेट रह सके। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।